ब्रेक के बाद स्वागत है आपका CNEWS Bharat में। वक्त हो चुका है अलीगढ़ बुलेटिन का। अलीगढ़ में पुलिस ने मुठभेड़ में शातिर इनामिया लुटेरे को गिरफ्तार किया है। देर रात हुई मुठभेड़ में इनामिया बदमाश को घायल अवस्था में अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पिछले 2 साल से लूट की वारदात के बाद इनामी बदमाश विवेक फरार चल रहा था। उसके कब्जे से एक तमंचा और कारतूस बरामद हुआ है। घटना थाना बरला इलाके के मदापुर पुलिया के पास की है, जहां शनिवार रात्रि को थाना अध्यक्ष बरला में पुलिस टीम के साथ मदापुर पुलिया पर चेकिंग कर रहे थे। वहीं 2 संदिग्ध व्यक्ति मोटरसाइकिल पर आ रहे थे। उन्हें रुकने के लिए कहा गया तो उन्होंने पुलिस के ऊपर जान से मारने की नीयत से फायर कर दिया। पुलिस टीम द्वारा बचाव में फायरिंग की गई, जिसमें आरोपी विवेक को पैर में गोली लगने से घायल अवस्था में रहमापुर पुलिया से गिरफ्तार किया गया। घटना को लेकर क्षेत्राधिकारी बरला सर्जना सिंह ने क्या कुछ बताया, सुनिए।
मैं क्षेत्राधिकारी बरला अवगत कराना चाहती हूं कि दिनांक 2/6/2024 को संदिग्ध व्यक्तियों वाहनों की चेकिंग के दौरान मदापुर पुलिया पर थाना बरला पुलिस द्वारा चेकिंग की जा रही थी। तभी दो बाइक सवार व्यक्ति आए, पुलिस को देखकर वापस तेजी से अतरौली की ओर जाने लगे। पुलिस द्वारा भी उनका पीछा किया गया। रहमापुर पुलिया पर पीछे बैठे व्यक्ति ने पुलिस टीम पर फायर किया। जवाबी कार्रवाई में आत्मरक्षार्थ पुलिस ने भी फायर किया, जिसमें वह व्यक्ति घायल हो गया और उसके पैर में गोली लगी। दूसरा बाइक सवार व्यक्ति भाग गया, जिसकी तलाश की जा रही है। घायल व्यक्ति को तत्काल प्राथमिक उपचार हेतु निकटवर्ती CHC छर्रा में भेजा गया, जहां पूछताछ में उसने अपना नाम विवेक सन ऑफ गोपाल जी निवासी भरतरी थाना गभाना बताया, जो थाना बरला में 182/22 लूट के मुकदमे में वांछित था तथा 25,000 रुपए का इनामिया भी है तथा सिविल लाइंस तथा गभाना थाने में जिसने अन्य लूट चोरी NDPS जैसे अपराध कारित किए हैं। उसके पास से एक बैग, एक 315 बोर देसी तमंचा, एक जिंदा कारतूस, दो खोखे बरामद हुए हैं। अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है।
अलीगढ़ से CNEWS संवाददाता संजीव शर्मा की रिपोर्ट। अलीगढ़ जनपद में हरे वृक्षों पर हो रहे अवैध कटान को प्रशासन नहीं रोक पा रहा है। वहीं भीषण गर्मी में 46 डिग्री के पार पारा पहुंच गया है, जहां वन माफिया हरे वृक्ष पर आरा चला रहे हैं। अलीगढ़ में वन माफियाओं के हौसले बुलंद हैं और वन अधिकारी मौन हैं। वन अधिकारियों की मिलीभगत से हरे वृक्ष का कटान जारी है। शिकायत पर भी वन अधिकारियों ने अब तक कोई कार्यवाही नहीं की है। अलीगढ़ के थाना अकराबाद क्षेत्र के गांव दबी का ये पूरा मामला है। अलीगढ़ से CNEWS संवाददाता संजीव शर्मा की रिपोर्ट। जनपद अलीगढ़ के थाना अतरौली क्षेत्र के मोहल्ला चौधरियान से एक वर्ष पूर्व 6 बच्चों को छोड़कर रीना देवी फरार हो गई थी, जिसके पति ने काफी तलाश करने के बाद कोतवाली अतरौली में शिकायत पत्र दिया, जिसको थाना प्रभारी निरीक्षक रितेश कुमार द्वारा मामले को तत्परता से संज्ञान में लेते हुए भानपाड़ा के चौकी प्रभारी सतीश कुमार व उप निरीक्षक यतेश कुमार राठी द्वारा तत्परता का परिचय देते हुए थाना हरदुआगंज क्षेत्र के ग्राम कलाई से फरार महिला रीना देवी को बरामद कर पति निरंजन लाल को लिखित रूप में सुपुर्दी कर दिया। वहीं एक वर्ष बाद अपनी मां को देखकर बच्चों की आंखें खुशी से नम हो गई। महिला रीना देवी अपनी खुशी से अपने पति व बच्चों के साथ अपने पति के घर चली गई है।
आपका?
आरती।
आरती। आपके पिता का क्या नाम है?
निरंजन, अतरौली चौधरी मोहल्ला।
कहाँ की रहने वाली हो? यहाँ अतरौली कोतवाली में आप आई हो, क्या मामला है?
मेरी माँ एक वर्ष पहले चली गई थी 5 जून को, जो आज आ गई है। और मीडिया के द्वारा हम मीडिया वालों ने बुलाई है, उनका बहुत धन्यवाद।
तो ये कैसा महसूस कर रही हो आप अपनी माँ को बरामद होने के बाद में अच्छा लग रहा है आपको?
मैं बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ। हाँ, बहुत अच्छा लग रहा है।
तो पुलिस ने आपकी सुपुर्दगी में दे दी?
हाँ,
कहाँ से बरामद किया पुलिस ने?
पुलिस ने कराई से।
कलाई।
हाँ
अच्छा, थाना हरदुआन क्षेत्र के।
हाँ
तो ये बरामद कब किया पुलिस ने?
हाँ, आज ही किया,
अच्छा, लिखा पढ़ी में आपके सुपुर्द कर दिया।
सब कर दिया सर।
आपके साथ रहना चाहती हैं?
हाँ, रहना चाहती हूँ।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
निरंजन।
आपके पिता का क्या नाम है?
इंदर सिंह।
कहाँ के रहने वाले हो?
मोहल्ला चौधरीयान, अतरौली।
अतरौली। क्या आज कोतवाली अतरौली में आप आए हो, क्या मामला है आपका?
मेरी पत्नी घर से फरार थी एक साल पहले, आज मिली है मीडिया के जरिए से। बहुत बड़ा धन्यवाद पुलिस को और मीडिया वालों को।
तो पुलिस ने बरामद करा दिया?
बरामद करा दिया,
आपकी पत्नी के बयान हो गए?
बयान हो गई,
पुलिस ने आपके सुपुर्दी में कर दिया पत्नी को?
कर दिया
एक वर्ष पूर्व गई थी?
है जी।
एक वर्ष पहले गई थी आपकी पत्नी?
हाँ, 5 जून को गई थी अतरौली से, चौधरी मोहल्ला।
कहाँ से बरामद हुई है? किस जगह से बरामद की है पुलिस ने?
जे कलाई थे, कलाई गाँव से।
कलाई गांव से। ठीक।
भोला।
बोला, तेरे पिता का क्या नाम है?
निरंजन।
कहाँ रहता है?
अतरौली चौधरी मोहल्ला।
बेटा अतरौली कोतवाली में क्यों आया?
हमारी मम्मी मिल गई।
मम्मी कहाँ चली गई? मम्मी
मम्मी हमें छोड़ के चली गई थी।
कितने दिन पहले?
एक साल हो गई।
अच्छा, तो बरामद हो गई आपकी मम्मी?
हाँ।
तो किसने बरामद किया?
मीडिया वालों ने।
मीडिया?
हाँ, पुलिस वालों ने।
मीडिया और पुलिस वालों ने। अच्छा, तो आपको मिल गई मम्मी?
हाँ, मिल गई।
अब तुम्हारे साथ जाना चाहती हैं?
हाँ।
क्या भाई बहन हो तुम?
6।
अलीगढ़ से CNews संवाददाता संजीव शर्मा की रिपोर्ट। अलीगढ़ के थाना इगलास क्षेत्र के गांव जीवनपुर में खेत की खड़ी चरी जोतने पर दो पक्षों में खूनी संघर्ष हो गया, जहां दोनों पक्षों में मारपीट के साथ फायरिंग भी हुई, जिसका लाइव वीडियो भी सामने आया है। वहीं पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर दो आरोपियों को हिरासत में लेकर जेल भेज दिया है।
मैं क्षेत्राधिकारी इगलास जनपद अलीगढ़ से अवगत कराना चाहता हूं कि थाना क्षेत्र इगलास के अंतर्गत स्थित ग्राम सभा जीवनपुर में दो सजाती पक्षों के मध्य फसल की कटाई को लेकर विवाद उत्पन्न हो गया था, जिसके दौरान दोनों पक्ष एक दूसरे के ऊपर आक्रामक होकर हमलावर हो गए थे। एक पक्ष के द्वारा फायर भी किया गया था, जिसके संबंध में तत्काल सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत करते हुए संबंधित अभियुक्तों को हिरासत में लेकर उनके विरुद्ध नियमानुसार विधिक कार्रवाई की जा रही है। मौके पर शांति व्यवस्था संबंधित किसी प्रकार की कोई समस्या।
अलीगढ़ से CNews संवाददाता संजीव शर्मा की रिपोर्ट।
जनपद अलीगढ़ के थाना अतरौली क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम बहरावद में पुरानी रंजिश के चलते गांव के ही दबंग लोगों द्वारा ट्रक चालक रविंद्र कुमार को लाठी डंडों से प्रहार कर घायल कर दिया। घायल अवस्था में पीड़ित की पत्नी द्वारा अतरौली के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लाया गया, जहां से उपचार देकर घायल को अतरौली कोतवाली में भेज दिया गया। वहीं घायल पीड़ित की पत्नी ने जानकारी देते हुए क्या कुछ बताया, सुनिए।
रविंदर, आपके पिता का क्या नाम है?
हाँ जी। चंद्रपाल।
किस गांव के रहने वाले हो?
बराबर।
बराबर। ये चोट कैसे लगी आपके?
मैं टोली लेके जा रहा था, सवारी लेके, तो उनके सामने डंडा लेकर गया।
अच्छा,
मैंने कहा भैया मैं बात करूँगा, इतने में उसका लड़का आया, सिर में और मेरे हाथ में और कंधे में लठ गया।
किस बात को लेके विवाद हुआ आप दोनों के मध्य?
मैं तो टोली लेके आ रहा था, मेरे को नहीं पता। वो क्या कहते घर का विवाद है, कह रही है वो लड़की ऊपर से कहती है कि तेरी बहू ऐसे ऐसे कह रही है, तो मैंने कहा मैं आपको बताऊंगा घर जाके पूछूंगा।
अच्छा,
इतने पे उन्होंने मेरे को लठबाजी कर दी।
क्या लोग थे जिन्होंने प्रहार किया आपके ऊपर?
वो 2-3 लोग हैं, उसका बाप था, लड़का था, उसकी माँ थी, बहन थी।
2-3 लोग हैं। क्या क्या नाम है उन लोगों के जिन्होंने आपके साथ ये मारपीट की है?
एक का नाम गिरीश है, सुभाष, सुभाष की घरवाली, सुभाष की लड़की।
और अब आप कहाँ पर आए हो उपचार के लिए?
मैं तो यहाँ मेडिकल में आया हूँ।
अतरौली CSC में।
हाँ जी।
क्या नाम है आपका?
उसका नाम है वो क्या कहते हैं, मेरा नाम प्रीति है।
आपका क्या नाम है? अच्छा, तो आपके पिता का क्या नाम है?
मेरे पिताजी का नाम महावीर सिंह।
किस गांव की रहने वाली हो?
मेरा गांव तो राजमानपुर है, मगर मेरा उधर ससुराल।
बराबर, ससुराल।
हाँ,
तो ये जो ये घायल व्यक्ति कौन है आपका?
मेरा हस्बैंड है, पति है मेरा।
आपके पति है?
हाँ,
तो ये कैसे चोट लगी इनके?
ये टली चला करके आ रहे थे और क्या कहते हैं, 2-3 लोगों ने इन्हें गैल में घेर लिया और मारपीट करी इनके साथ में।
किस बात को लेके विवाद हुआ?
ये बात कुछ नहीं है, उसकी कोई लड़की थी पहले, उसकी लड़की किसी लड़के के साथ चली गई मोहल्ला के, उसने मतलब खुंद उतारी हमारे ऊपर।
अच्छा, क्या नाम है उन लोगों का जिनसे मारपीट हुई है?
उसके बाप का नाम क्या है,
जिन्होंने मारपीट करी वो कौन लोग हैं?
लड़का का नाम, एक का नाम गिरीश है, गिरीश।
दिलीप, गिरीश।
और क्या कहते हैं बाप का नाम वो है, क्या कहते हैं बाप का नाम सुभाष है।
ये क्या चीज़ मारी है इनके इतनी चोटें?
डंडा मारा है, डंडा।
अब आप कहाँ आई हो लेकर इन्हें?
मैं ना मेडिकल लेके आई हूँ।
अतरौली CSC में।
हाँ।
अलीगढ़ से CNews संवाददाता संजीव शर्मा की रिपोर्ट। फिलहाल के लिए अलीगढ़ बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNews Bharat.